कॉंकेर विदानसभा विदायक शिशुपाल शौरी ने बीजेपी के घोशित प्रत्याशी आशाराम नेताम को लेकर बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा है कि कॉंकेर के वरिष्टो बीजेपी नेताओं से पूछे बिना उन्हें चुनावी मैदान में उतार दिया है उनके गाउं के लोग ही उन्हें नहीं जानते दरसल विदायक शिशुपाल शौरी ने बीजेपी प्रत्याशी आशाराम नेताम को लेकर प्रतिक्रिया दिया है क्योंकि बीजेपी ने कॉंकेर नगर में जगय जगय विदाय के खिलाफ पोस्टर चिपका दिये है बीजेपी के पोस्टर लगाने के बाद कॉंकेर विदाय सबा में राजनिती गर्मा गई है और जब से इनका डिकलियर हुआ है प्रत्यासी तबी से ये काम हो रहा है इसका सिधार्थ है कि जो प्रत्यासी है उन्होंने जानबूच के किया है उनके पास कोई मुद्दा नहीं है ना उनको लोगबाग जानते हैं और उन्हीं के पार्टी के लोग बहुत नाराज हैं कि उनको बिना संगठन को पूछे सीधे उतार दिया गया है तो उनके अंदर जो हीन भावना है वो जलगता है और बुद्दा विहन व्यक्ति जब निरास हो जाता है तो इसी तरह की हरकते करता है